सियासत में कोई भी स्थायी नहीं होता है, खासतौर से लोकतंत्र के दौर में तो कतई भी नहीं, क्योंकि जिसको भी बहुमत मिलता है वही सत्तासीन हो जाता है और फिर भोगता है सत्ता का असीम सुख। लेकिन सियासत का एक और पहलू है, हाँ, सियासी कद पद और प्रतिष्ठा के लिए लोग अपने ही राजनीतिक दलों के नेताओं की जमकर टांग खिंचाई करते हैं और मौका लगते ही कार सेवा कर देते हैं और तो और चौका लगाते हुए तख्त पलट देते हैं, स्थितियां बदल देते हैं। राजस्थान के आग उगलते मौसम में बड़ी सियासत की बड़े उलटफेर की सुगबुगाहट इन दिनों हर मोड़ पर नजर आ रही है। चार जून को लोकसभा चुनाव परिणाम आने हैं। राजस्थान के कई नेता तो अभी भी आखिरी चरण के चुनाव प्रचार प्रसार के लिए दूसरे राज्यों में लगे हुए हैं, लेकिन प्रत्याशी जो अपने राजनीतिक दलों में महत्वपूर्ण पदों पर हैं, उनकी सांसें चार जून तक के लिए थम गई हैं। क्या होगा उनका? क्या अपने ही लोगों के हाथों निपटा दिए जाएंगे चुनाव परिणामों के बाद, या मिलेगा उनको अभयदान? शायद सब कुछ चुनाव परिणाम के बाद ही तय होगा। भाजपा और कांग्रेस दोनों ही दलों में कुछ ऐसी ही स्थितियां बन रही हैं। भाजपा में तो बात सीएम Bhajanlal Sharma के सीएम पद के भविष्य तक पहुंच गई है। वो भी विपक्ष के साथ ही अपने ही दल के नेता अप्रत्यक्ष रूप से Bhajanlal Sharma को अभी से घेरने लगे हैं। अतिक्रमण हटाने के मामले में भजनलाल सरकार घिरती नजर आ रही है। राजस्थान के बढ़ते पारे ने सीएम Bhajanlal Sharma की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ा दी हैं। जिस तरह अचानक से आसमान से आई इस आफत ने अफरा तफरी का माहौल कर दिया है। डॉक्टर किरोड़ी पहले से ही Bhajanlal Sharma के सीएम बनने से नाखुश थे। तमाम विधायक Bhajanlal Sharma को शिकायत कर रहे हैं कि प्रदेश में बिजली व्यवस्था दुरुस्त की जाए, क्योंकि बिजली की समस्या से पूरे प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ है। गांवों की तो छोड़ दीजिए, राजधानी जयपुर की ही बात कर लें तो बिजली दिन में कई कई बार गुल हो जाती है। चार जून को अपने परफॉर्मेंस को लेकर जिज्ञासु सीएम Bhajanlal Sharma की टेंशन इस बार आसमान से उतरी आफत ने और भी बढ़ा दी है। Bhajanlal Sharma अनुभवी नहीं है, लेकिन उन्होंने तमाम विभागों के मंत्रियों को अलर्ट अलर्ट कर दिया है, बड़े बड़े दिग्गज अधिकारियों को लगा दिया है, लेकिन बिजली से जुड़ी शिकायतें खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। बार बार टेलीफोन की घंटियां बज रही हैं और शिकायतों का अंबार लगा हुआ है। कई जगह ट्रांसफार्मर जल रहे हैं, कई जगह आपूर्ति ठप है। विपक्षी नेता शांति धारीवाल भी सरकार को सड़क किनारे रैन बसेरों में व्यवस्था करने की सलाह दे रहे हैं। उधर मिलावटखोरी पर लगाम कसने के लिए Bhajanlal Sharma दूसरी तरफ अलग अभियान चलाए हुए हैं। लेकिन फिर भी एक टेंशन है चार जून के रिजल्ट की, क्योंकि कांग्रेस लगातार दावा कर रही है कि दो बार से क्लीन स्वीप कर रही BJP इस बार फिफ्टी फिफ्टी पर रह जाएगी, यानी कांग्रेस पंद्रह सीटों तक का दावा कर रही है। कहीं ऐसा सच में ना हो जाए, यह सोचकर Bhajanlal Sharma मन ही मन खुद को असुरक्षित मान रहे हैं।
यही हाल BJP प्रदेश अध्यक्ष सी पी जोशी का है। उन पर तो बूथ स्तर तक के कार्यकर्ताओं के प्रबंधन की जिम्मेदारी थी। उधर कांग्रेसी मान रहे हैं कि चंद्रभान आक्या ने सी पी जोशी की हालत चित्तौड़गढ़ में टाइट कर दी थी। अगर ऐसा हुआ, सच में ऐसा हुआ, तो सी पी जोशी और भी ज़्यादा मुश्किल में आ जाएंगे। हालांकि ये बात अलग है कि आज की BJP में या मोदी सरकार में ऐसे आंकलन धरे रह जाते हैं। कई बार ऐसे परिणाम देश के अलग अलग राज्यों में देखने को मिले जब बड़ी हारों के बावजूद पार्टी ने अपने प्रदेश प्रमुखों को नहीं बदला। वैसे BJP का दावा है कि चार जून को कांग्रेस के ये दावे धरे रह जाएंगे। तमाम मीडिया एजेंसीज राजस्थान में खींचकर चार सीटों पर ही कांग्रेस को जिता रही है। उधर BJP तो महज एक से दो सीटों का ही नुकसान मान रही है। लेकिन अगर सीटों के पूरे गणित को ओवरऑल हिसाब लगाएं तो कांग्रेस को सात से आठ सीटों पर जीत मिलने की संभावना है। लेकिन साहब कांग्रेस तो खुश है और इस खुशफहमी में प्रदेश कांग्रेस में भी अंदर खाने बड़ी खींचतान मस्ती नजर आ रही है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के पद को लेकर सुगबुगाहट तेज हो गई है। हालांकि Govind Singh Dotasra का कार्यकाल और परफॉर्मेंस प्रभावशाली तो रहा था, लेकिन बावजूद इसके उनके अध्यक्ष पद पर डोरे डालने की खबरें चर्चाओं में है। मतलब चार जून बाद डोटासरा को बदल दिया जाएगा, पी सी सी चीफ से हटा दिया जाएगा, इस तरह का रूमर पहले से ही छोड़ा जा रहा है। गहलोत खेल पलट देंगे, पलट सकते हैं, ऐसी बात है। उधर कांग्रेस में चर्चा है कि अगर डोटासरा के अलावा प्रदेश अध्यक्ष के लिए सचिन पायलट ज़्यादा उपयुक्त हैं इस पद के लिए, लेकिन गहलोत खेमे के कुछ करीबी लाइन में लगे हुए हैं जिनमें रघु शर्मा का नाम सबसे आगे चल रहा है। तो अभी ये सारी बातें कयास भर हैं, अंतिम फैसले में अभी वक्त है जब चार जून को चुनाव परिणाम आएंगे। एक एक सीट पर जीत हार का समीकरण निकालकर राजनीतिक दल नेताओं के भविष्य का फैसला तभी कर पाएंगे। इस बार पूर्व सी एम वसुंधरा राजे का जिक्र हमने नहीं किया है। वे कमबैक कर सकती हैं, बड़ी ज़बरदस्त तरीके से कर सकती हैं, लेकिन उसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही संभावना है, जब या तो देश में BJP को बहुमत ना मिले या सत्ता का खेल पलट जाए। खैर ये संभावना है जो जिसका समर्थक है उसके पक्ष में सुनने में बहुत बेहतर लगती है। बाकी तो थोड़ा रुकते हैं, कुछ दिनों की ही तो बात है। मुझे दीजिए इजाज़त। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।